कैसे जानें कि जिस व्यक्ति के साथ हम हैं वही हमारे लिए सही है?
Whoa, popular, huh? It once
एक बार की बात है, शंकरन पिल्लई अपने परिवार के साथ डिनर कर रहा था। जब हर कोई डिनर के लिए बैठ गया
he stood up at the table.
तो उसने खड़े होकर घोषणा की, मैं लूसी से शादी करने वाला हूँ जो सड़क के उस पार रहती है। उम्मीद है उसका नाम यह नहीं है। फिर उसके पिता ने कहा, क्या तुम लूसी से शादी करोगे? उसके पास कुछ नहीं है, वो बिल्कुल आवारा है, तुम लूसी से शादी करने जा रहे हो? माँ ने कहा, क्या तुम लूसी से शादी करने वाले हो? अंकल अंकल लोग हमेशा इस तरह के मामलों में नाक घुसाते हैं। अंकल ने कहा, क्या तुम लूसी से शादी करोगे? उसके बाल देखें, वो नकली लगते हैं। चाची बोली, क्या तुम लूसी से शादी करने वाले हो? वो हमेशा रंगी पुती रहती है, तुम उस रंगी पुती औरत से शादी करोगे? छोटा सा लड़का, उसका भतीजा भी पीछे नहीं रहा। आप लूसी से शादी करेंगे? उसे तो क्रिकेट खेलना भी नहीं आता, आप उससे कैसे शादी कर सकते हैं? शंकरन पिल्लई अपने बात पर अड़ा रहा और बोला, हां मैं लूसी से शादी करने वाला हूँ। हर किसी ने एक साथ पूछा, क्यों? वो बोला, क्योंकि उसका कोई परिवार नहीं है। वहाँ लड़ने के लिए ढेर सारी राय नहीं होंगी। तो सही व्यक्ति कौन है? मैं आपके जीवन से सारा रोमांस निकालना नहीं चाहता, मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस धरती पर कोई सही व्यक्ति नहीं है। अगर आप किसी चीज में अपना दिल लगा दें तो वो चीज बढ़िया हो सकती है। क्या यही सही चीज है? कोई सही चीज नहीं है। किसी ने कभी कोई सही व्यक्ति नहीं पाया है, ठीक है? अगर आप इस तरह की अवास्तविक मानसिकता में पड़ते हैं कि मैंने सही व्यक्ति पा लिया है, तो आप जल्द ही निराश होने वाले हैं। आपको समझना चाहिए कि कोई सही व्यक्ति नहीं है। पहली चीज है यह देखना कि क्या मैं सही व्यक्ति हूँ? हाँ, क्या मैं सही व्यक्ति हूँ? इस धरती पर कोई सही व्यक्ति नहीं है। अगर आप समझते हैं कि आपके पास अपनी बकवास है, उनके पास उनकी बकवास है, हम बकवास को बकवास से एडजस्ट करके जीवन बिता सकते हैं। हमें समझना चाहिए कि रिश्ते अलग-अलग जरूरतों के लिए बनाए जाते हैं। शारीरिक जरूरतें होती हैं, मानसिक जरूरतें होती हैं, भावनात्मक जरूरतें होती हैं, शायद सामाजिक जरूरतें हों, शायद आर्थिक जरूरतें हों, कई तरह की जरूरतें।
तो जब आप इतनी सारी जरूरतों के साथ किसी के पास जाते हैं तो आप एक भिखारी की तरह जाते हैं और भिखारी चुन नहीं सकता। हेलो, भिखारी वो खाता है जो उसे मिलता है, है ना? वो चुन नहीं सकता। अगर आप वास्तव में इस दुनिया में चुनाव करना चाहते हैं तो सबसे पहली और महत्वपूर्ण चीज यह है कि आप खुद को ऐसी स्थिति में लाएं जहां आपका जीवन का अनुभव अपने आप सुखद हो, आप खुद अद्भुत हो। अब देखते हैं कि इसकी ओर क्या खींचता है।
If you're really wonderful, things will happen in every way, I'm saying.
अगर आप वाकई अद्भुत हैं तो चीजें हर तरह से आपके लिए आसान होंगी। कैरियर, शादी, रिश्तों के मामले में आपके साथ सबसे अच्छा होगा, क्योंकि आपने खुद को इस तरह बनाया है। किसी और के ऊपर मेहनत करके उसे ठीक करने की बजाय अगर आप खुद पर मेहनत करें और खुद को अद्भुत बनाएं कि हर कोई आपके साथ होना चाहे, फिर चुनाव हो सकता है। और ये चीज अमेरिका से आई है
That
कि कहीं कोई सोलमेट होता है। भगवान ने एक व्यक्ति को बनाया है सिर्फ आपके लिए, मगर इन दिनों हर दो सालों में वे एक और व्यक्ति बना देते हैं।
just for you
साफ है कि भगवान आपके साथ बहुत सी गलतियां कर रहे हैं। शरीर को साथी की जरूरत होती है, समझ में आता है। हो सकता है कि मानसिक स्तर पर भी आपको साथी की जरूरत हो, भावनात्मक स्तर पर आपको साथी की जरूरत हो, मगर सोल को साथी की जरूरत नहीं है। ना ही कोई व्यक्ति खास आपके लिए बनाया गया है। ठीक है,
This creation makes uh, all kinds of unique idiots.
ये सृष्टि हर तरह के अनोखे मूर्ख बनाती है। अगर आप समझ लें कि आप एक तरह के मूर्ख हैं और बाकी लोग दूसरी तरह के, तो आप उनकी बकवास को समझ सकेंगे, क्योंकि आपको पता है कि आपके पास भी अपनी बकवास है। अगर आपको लगता है कि आप परफेक्ट हैं और भगवान ने कहीं पर किसी और व्यक्ति को भी परफेक्ट बनाया है, तो आप तबाही की ओर बढ़ रहे हैं।
Okay?
ऐसी कोई चीज नहीं होती। आज भी पांच हजार सालों के बाद भी लोग सबसे महान प्रेमी के रूप में कृष्ण की पूजा करते हैं, मगर उनकी पत्नियां उनसे बड़ी नाखुश थीं। हाँ, तो आपको कोई परफेक्ट व्यक्ति नहीं मिलने वाला।
If you invest a deep sense of involvement, something wonderful may happen.
अगर आप जुड़ाव की गहरी भावना रखें तो कुछ बढ़िया हो सकता है आपके जुड़ाव के कारण, इसलिए नहीं कि दूसरा शख्स शानदार है, नहीं, चाहे आप किसी मूर्ख को ही चुन लें। असल में यह ज्यादा आसान है। अगर वे मूर्ख नहीं हैं तो वे आपके पास आएंगे ही क्यों? नहीं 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 नहीं, मैं बस शैतानी कर रहा हूं। तो चाहे आप किसी मूर्ख को चुन लें, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप खुद को शामिल करते हैं तो रिश्ता बहुत खूबसूरत हो सकता है। आप दुनिया के सबसे होशियार आदमी को चुन लें और तबाही हो सकती है।
So do not think in terms of Uh, you know, whatever this made for each other nonsense.
तो एक दूजे के लिए जैसी फालतू बातें ना सोचें। वास्तव में आप खुद से विपरीत चुनते हैं, मगर कुछ समय बाद आप धीरे धीरे उम्मीद करने लगते हैं कि वे आपकी तरह हो जाएं। ये एक बड़ी गलती है, क्योंकि अगर एक और व्यक्ति ठीक आपकी तरह बन जाएगा तो आप दो दिन भी उसे नहीं झेल पाएंगे। हेलो, मुझे बताइए, अगर घर पर ठीक आपकी तरह एक और शख्स हो तो क्या आप वहां रह पाएंगे?
There's one more person just like you at home, could you live there?
आप खुश हैं कि वे अलग हैं। ये बहुत बढ़िया है कि कोई आपकी तरह नहीं है, है ना? इस धरती पर कोई आपकी तरह नहीं है, आजमा कर देखिए, कोई आपकी तरह नहीं है और ये अच्छा है। समानता की तलाश मत कीजिए, ये जरूरी नहीं है। फर्क के कारण ही आप टैंगो कर पाते हैं, वरना नहीं।
Not otherwise. <laughs>